Welcome to unique classes of DBG. हमारे पास Exercise 3 है। यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन इस प्रकार है, देख सकते हैं। चलिए आपको दिखाते हैं क्वेश्चन हमारे पास और भी है इसमें। चलते सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1 solved करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 का पहला दे चुका है integration x cos x into d x. यहाँ पर आपको जो है सबसे पहले आपको ढूंढना पड़ेगा कौन यू है और कौन भी है, ठीक है। तो देखिए ये u हो गया, ये v हो गया, कैसे पता चला? तो सबसे पहले आपको जो है ये फार्मूला देखिएगा, integration u into v into d x हो तो आपको इस तरीके से फार्मूला का प्रयोग करते हैं। इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक है। यहाँ पर देखिए ये I L A T E ऐसे लिखा हुआ है, जी आईलेट कह सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आई का मतलब इन्वर्स ट्रिगोनोमेट्री फंक्शन, एल का मतलब लॉगरिथम फंक्शन और ए का मतलब अल्जेब्रिक फंक्शन और टी का मतलब ट्रिगोनोमेट्री फंक्शन और ई का मतलब एक्सपोनेंशियल फंक्शन। देखिए यहाँ पर जो भी आपको पहले आएगा, जैसे इन दोनों में बात करें तो एक्स क्या है, अल्जेब्रिक फंक्शन है, ए ये वाला मतलब आपको 3 नंबर पे जो आ रहा है अल्जेब्रिक, और कॉस मतलब आपको जो है ट्रिगोनोमेट्री फंक्शन है। यदि ट्रिगोनोमेट्री फंक्शन है और ये पहले आ रहा है, जो पहले आ रहा है उसको मान लेंगे you, otherwise दूसरा जो होगा वो आपको भी हो जाएगा। तो चलिए आपको यहाँ पर करना क्या है कि यू को रखना है और भी का डिफ्रेंशिएशन करना है। देखिए Integration में ही। तो चलिए हम यहाँ पर x को रहने दिया, cos x into D x कर दिया इसको, ओके। फिर उसके बाद माइनस से माइनस लगा दिया, यहाँ पर डी एक्स बट्टा डी एक्स मतलब जो होता है ना u का डिफ्रेंशिएशन होता है अंदर, तो यहाँ पर x है इसका हमने डिफ्रेंशिएशन में कर दिया, ये Integration फिर डाल दिया। वापस से आपको देखिए भी डी एक्स है ना, वापस से आपको इसको ये डिफ्रेंशिएशन में लिखना है ताकि आपको इसको बाद में इसका Integration हो सके। तो इसको हमने लिख दिया इस तरीके से। यहाँ पर जो होता वो चीज़ यहीं पर होता है, ओके। और ये सब का वापस से डिफ्रेंशिएशन है, ये डी एक्स लगा हुआ मतलब वापस से इसका Integration करेंगे। देखिए आपको x रहने दिया, कॉस का आपको साइन एक्स हो गया, कैसे? तो मतलब जो होता है ना कॉस का आपको Integration की बात कर दे तो साइन एक्स होता है, और डी एक्स बट्टा डी एक्स मतलब इसका डिफ्रेंशिएशन 1 हो चुका है और कॉस का Integration साइन एक्स। आगे चलते एक्स साइन एक्स, ये साइन का Integration माइनस कॉस एक्स होता है तो माइनस कॉस एक्स और पहले से माइनस है तो plus cos x plus c. तो ये आपका आ चुका है। ये क्वेश्चन नंबर 1 का पहला था जो आपका solution बनाना था। क्वेश्चन नंबर 1 का दूसरा देख लेते हैं, देखते हैं किस प्रकार है इसमें। देखिए इस तरीके से ये भी सिमिलरली काम इसमें भी उसी प्रकार है, काम में कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। देखिए एक sine x three x into d x है। देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, इसको एक्स को बाहर रहने दिया, साइन का डिफ्रेंशिएशन के रिस्पेक्ट में लिख दिए, और फिर यहाँ पर आपको ये एक्स को क्या कर, क्या करना है डिफ्रेंशिएशन, फिर साइन का आपको Integration के साथ। तो इस तरीके से आपको फार्मूला लगा देना है। फार्मूला जो अभी देखिए वही सिमिलरली फार्मूला, कोई चेंजिंग नहीं करना है।
साइन का आपको इंटीग्रेशन माइनस कॉस, ओके, और यहाँ पर भी साइन का माइनस कॉस, फिर इसका आपको वापस से डिफ्रेंशिएशन होगा, सॉरी इंटीग्रेशन होगा। ये वन बाई थ्री कॉन्स्टेंट है, बाहर आ चुका है, इसका माइनस माइनस प्लस हो चुका है। कॉस का इंटीग्रेशन आपको क्या होता है, साइन होता है। देख लीजिए साइन, और देखिए ये वन बाई थ्री इसलिए हो गया क्योंकि जो एंगल में होता है ना इंटीग्रेशन में आपको वो भाग में जाता है, डिवाइड में। फाइनली आपके पास इस तरीके से आ चुका है। ये क्वेश्चन नंबर इसका सेकेंड था। चलते हैं, ये कैसे हो चुका वन बट्टा नाइन, तो आपको देख सकते हैं ये minus x cos three x बट्टा थ्री है। ये देखिए ये तीन तिहाई नौ हो चुका होगा, तो प्लस वाले को पहले लिख दिया, बाद में माइनस वाले को लिख दिया, ओके। तो चलते नेक्स्ट प्रश्न की ओर। ये आपको थर्ड क्वेश्चन है इसका। देखिए आपको integration x square cos x है, हमने इसको क्या किया, ये यू हो गया, ये भी हो चुका है, एक्स स्क्वायर को रहने दिया, कॉस का डिफ्रेंशिएशन इस तरीके से हम इसको लिखे, एक्स स्क्वायर को रहने दिया मतलब एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन फिर कॉस के साथ। तो सिमिलरली आपको जो काम पहले किए थे वही हो चुका है, कॉस का आपको इंटीग्रेशन साइन और यहाँ पर भी कॉस का साइन, ये आपको टू एक्स, फाइनली टू बाहर हो चुका होगा, एक साइन एक्स, ये वापस से आपको क्या होगा, वापस से इसमें रूल लगाएंगे you into we का, मतलब एक और नया काम आपको आ चुका है। तो इस मुसीबत से झेल लेंगे कैसे, तो आप देखिए पहले तो आपको यहाँ पर एक्स को रहने दिया, साइन का डिफ्रेंशिएशन, और यहाँ पर आपको साइन का इंटीग्रेशन करेंगे, और यहाँ पर आपको जो है ये माइनस फिर एक्स का वन हो चुका होगा, और यहाँ पर साइन एक्स के साथ क्या करेंगे डिफ्रेंशिएशन, और यहाँ पर सबका आपको क्या करना है इंटीग्रेशन करेंगे वापस से। देखिए ये आपको एक्स स्क्वायर, ये साइन एक्स है, ये माइनस टू, और ये आपको sine x into d x है। इसका आपको यदि इंटीग्रेशन करते तो क्या होता, माइनस कॉस एक्स, साइन का माइनस होता, ओके। ये इसका आपको इंटीग्रेशन माइनस कॉस एक्स, और यहाँ पर देखिए डी एक्स लगा हुआ, ये इसका भी वापस से आपको इंटीग्रेशन करना है। ये माइनस पहले बाहर भेज दीजिए तो प्लस हो चुका है, ये माइनस इस तरीके से है, ये माइनस टू बगल में है, मल्टीप्लाई होगा तो प्लस टू होगा। ये साइन एक्स कॉस का आपको साइन एक्स हो चुका है, और माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो ये प्लस टू कॉस एक्स, ये माइनस टू साइन एक्स, ये जो एक्स स्क्वायर साइन एक्स है ये सिमिलरली वैसा ही है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। इसी का फोर क्वेश्चन है, एक sine x into cos x into d x है। अब देखिए मैंने क्या किया यहाँ पर, इसमें वन बाई टू से गुना भाग कर दिया। देखिए आप दो से गुना भाग करने से क्या फ़ायदा होता है कि देखिए ये आपको two sine x into cos x ये फार्मूला पर आ जाएगा, ठीक है, साइन टू थीटा का formula two sine A into cos A, तो ये साइन टू थीटा का फार्मूला। अब हमको करना क्या है, ये वन बाई टू कॉन्स्टेंट है, बाहर रहने दीजिए, एक्स को रहने दीजिए, साइन टू एक्स का आपको इंटीग्रेशन में डाल दीजिए, और यहाँ पर इसको रहने दीजिए एक्स का वन, फिर साइन टू एक्स का इंटीग्रेशन। अब देखिए यहाँ पर आपको ये डी एक्स, अब इसका इंटीग्रेशन करिएगा तो क्या होगा, जो इसका इंटीग्रेशन होगा दोनों तो सेम है। फाइनली इसका इंटीग्रेशन की बात करें तो माइनस कॉस टू एक्स, अब देखिए ये एंगल में टू है तो टू बट्टा में जाएगा, मतलब भाग में। अब देखिए ये साइन टू एक्स है तो आपको इसके में गुना में कितना टू है एंगल में, तो ये आपको कहाँ जाएगा, डिवाइड में जाएगा। आप देख सकते हैं ये माइनस है, माइनस बाहर कर दीजिए, प्लस फाइनली आपके पास आ चुका वन बाई टू। ये वापस से आपको कॉस टू एक्स है, यदि कॉस टू एक्स है इसका वापस से इंटीग्रेशन साइन टू एक्स बट्टा टू। आप यहाँ पर क्या करना है, ये वन बाई टू कहाँ से हो चुका है, ये वन बाई टू दोनों में से कॉमन ले लिया। देखिए ना, यहाँ भी वन बाई टू, यहाँ भी वन बाई टू बैठा हुआ है, वन बाई फोर ये minus a minus x cos two x और ये sine two x by two. अब फाइनली आपको करना क्या है, यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दीजिए एक बट्टा चार से, तो सब में मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आपको एट हो चुका है, ये minus x cos two x बट्टा फोर। पहले इसको लिख दीजिए, बाद में इसको लिख दीजिए, कोई मुश्किल नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं, ये फाइव क्वेश्चन है हमारे पास। देखिए एक साइन एक्स और ये साइन टू एक्स है, हम यहाँ पर टू से गुना भाग जो किए तो ये two sine x into sine two x है, फाइनली आपको ये डी एक्स है। Two sine A into sine B का फॉर्मूला आपको क्या होता है, cos A minus B minus cos A plus B होता है। अब देखिए ये कॉस ए माइनस बी मतलब क्या, आपको दो में से आपको क्या करना है, घटा देना है, तो कोई मुश्किल नहीं है। एक्स में से टू एक्स गया तो माइनस एक्स, इसमें भी कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि कॉस में जो होता है ना एंगल माइनस में हो तो ये क्या होता है, इसका खत्म हो जाता है, एंगल का जो होता है ना माइनस, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब साइन में एंगल में माइनस होता है तो वो बाहर कर देता है, तो वहाँ पर आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। ये माइनस है, कॉस ए प्लस बी मतलब दो एक तीन। फाइनली यहाँ पर आपको इस तरीके से मल्टीप्लाई कर दिया एक्स से, तो ये आपको यहाँ पर दो आपको इंटीग्रेशन दिखेगा, एक ये वाला टर्म और एक ये वाला टर्म। इन दोनों टर्म में आप देख क्या सकते हैं, क्या देखिएगा, देखना आपको यूँ है कि x cos x into d x, इसका वापस से इंटीग्रेशन, इसका वापस से आपको इंटीग्रेशन करना है, तो you into भी इसमें भी लगेगा, you into भी इसमें भी लगेगा। तो दो टर्म है, दोनों टर्म के साथ काम करेंगे। एक्स को रहने दिया कॉस का, फिर कॉस को रहने दिया, और कॉस का इंटीग्रेशन कर दिया। अब यहाँ पर डी एक्स, यहाँ पर भी सिमिलरली एक्स को रहने दिया, कॉस थ्री एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे, वन को ये एक्स का वन हो चुका है, कॉस थ्री एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे। फाइनली आपके पास इस तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं ये एक्स और ये आपको कॉस का साइन, यहाँ पर कॉस का साइन, यहाँ पर आपको ये देखिए यहाँ पर माइनस है, ये आपको कॉस का आपको साइन थ्री एक्स बट्टा थ्री या माइनस साइन थ्री एक्स बट्टा थ्री। फाइनली आपके पास एक्स साइन एक्स, ये माइनस माइनस प्लस हो चुका होगा। देखिए साइन का इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो माइनस कॉस एक्स होता है, इसलिए प्लस हो चुका है, ये माइनस एक्स है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से ये माइनस, ये साइन थ्री एक्स बट्टा थ्री है ना, इसका इंटीग्रेशन आपको माइनस के साथ होता है, माइनस कॉस थ्री एक्स बट्टा थ्री, ये तीन तिया नौ हो चुका है, ये माइनस है, यहाँ पे माइनस। और देखिए यहाँ पर अब फाइनली आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ये माइनस माइनस तो प्लस हो ही चुका है, ये देखिए ना ये वाला माइनस, ये वाला माइनस प्लस हो चुका है। वापस से यहाँ पर बगल में माइनस बैठा हुआ, आप गुना करेगा माइनस तो वापस से ये माइनस से बन जाएगा, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, don't worry. आप देख सकते हैं यहाँ पर एक साइन एक्स प्लस ये माइनस प्लस प्लस ये एक्स बाई थ्री, फाइनली आपके पास इस तरीके से आ चुका है। और यहाँ पर आपको इसमें क्या करना, कुछ नहीं करने की जरूरत है, जो आपको प्लस वाले उसको पहले लिख दीजिए और क्या करिएगा। अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। X cos cos two x into cos three x है, यहाँ पर भी हम फार्मूला का प्रयोग करेंगे जब टू से गुना भाग कर देंगे तो ये two cos two x into cos three x, two cos A into cos B का formula cos A plus B plus cos A minus B. अब देखिए इस फार्मूला का यदि कॉस ए प्लस बी मतलब पाँच दो तीन दो पाँच और तीन में से दो गया तो एक, एक बोले तो एक्स। अब देखिए इसको अलग अलग करना है हम एक्स से मल्टीप्लाई करके, तो ये दो टर्म बन चुका है, कितना टर्म बन चुका है, दो। अब फाइनली इन दोनों में करना क्या, इसका अलग you into भी लगा गया, इसका अलग you into भी लगा के काम करेंगे। देखिए हम you into भी लगा चुके हैं, सब में सेम काम है, तो एक्स को रहने दिया, कॉस फाइव एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे, वन का एक्स का वन और ये इस तरीके से हो चुका है। इसका फाइनली करेंगे तो एक्स, ये कॉस एक्स रहेगा इंटू डी एक्स और यहाँ पर minus one cos x into d x.
ये सब का डी एक्स है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कॉस का आपको साइन फाइव एक्स बट्टा फाइव, क्योंकि एंगल में जो होता है ना वो डिवाइड में जाता है, मतलब भाग में, और यहाँ पर आपको कॉस फाइव एक्स बट्टा फाइव साइन, कॉस का साइन होता है, और यहाँ पर एक्स साइन एक्स, ये इसका इंटीग्रेशन, और यहाँ पर भी सिमिलरली। अब देखिए यहाँ पर आपको देखना क्या है, इस तरीके से छोटा सा काम करना है, एक साइन फाइव एक्स बट्टा फाइव है, ये माइनस से माइनस से। अब देखिए यहाँ पर हुआ यूँ कि ये आपको देखिए इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो आप जानते हैं यदि साइन का इंटीग्रेशन करते तो माइनस चिपकाता है, मतलब माइनस लेकर आता है, तो ये माइनस माइनस प्लस हो चुका होगा, पाँच पाँच मतलब पच्चीस। अब देखिए यहाँ पर भी सिमिलरली ये भी आपको माइनस लेकर आएगा तो ये प्लस, आप देख सकते हैं ये कॉस एक्स, ये एक्स साइन एक्स, ये आपको पच्चीस इस तरीके से है। फाइनली आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारा आ चुका है क्वेश्चन। ओके, अब देख सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसी का सेवन है, x sine sine x square x d x. या देखिए साइन स्क्वायर एक्स का formula one minus cos two x by two, two cos x two sine square x का फार्मूला होता है ना one minus cos two x by, इसी प्रकार ये फार्मूला होता है। ये फार्मूला का हम यहाँ पे ट्रिगोनोमेट्री फार्मूला का प्रयोग करेंगे। साइन स्क्वायर को लिख दिया one minus cos two x, लिख सकते हैं ना, डोंट वरी। ये वन बाई टू को हमने कहा कि आपको भाग में ये मतलब इंटीग्रेशन के बाहर कर दिया, क्यों? क्योंकि आपको ये कांस्टेंट है, एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, इस तरीके से आ चुका है। इसको अलग अलग काम करेंगे, एक्स का एक्स स्क्वायर बाई टू, ये ये जो आपको दिख रहा है ये आपको थोड़ा सा इसमें काम करना पड़ेगा, मतलब आपको you into भी लगाना पड़ेगा। एक्स को रहने दिया cos two x, one x का वन और cos two x into d x, ये डी एक्स है। आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर फाइनली आप देख सकते हैं ये एक्स कॉस टू एक्स का साइन टू एक्स बट्टा टू और ये पे कॉस टू एक्स का आपको साइन टू एक्स बट्टा टू। फाइनली ये एक्स बट्टा टू है, ये साइन टू एक्स है, यहाँ पर आपको माइनस वन, आप देख सकते हैं इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो माइनस तो आएगा ही, माइनस कॉस टू एक्स बट्टा फोर हो चुका होगा क्योंकि दूनी चार एंगल जो होता है ना आपको भाग में आता है। और फाइनली इस तरीके से आ चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं ये आपको दो कॉमन ले लिया, वन बट्टा टू इसमें से बाहर निकाल लिया, कॉमन ले लिया, तो ये एक्स स्क्वायर और यहाँ पर माइनस एक्स बट्टा टू और और ये कॉस टू ये वाला टर्म पहले लिख चुके हैं, ये वाला बाद में minus x sine two x. Okay, तो कोई मुश्किल नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं तो वन का ये एट है। एट देखिए क्या कहता है, integration x cos cube x into d x है। हम जानते हैं कॉस थ्री थीटा का, कॉस थ्री थीटा का formula four cos cube theta minus three cos theta, तो फोर कॉस क्यू थीटा को हमने रहने दिया और तो ये इधर आ जाएगा, मतलब आपको प्लस में आ चुका होगा। कॉस क्यू थीटा को अकेला कर लिया, वन बट्टा four cos three theta into three cos theta. Finally हमने यहाँ पर देखिए करना क्या है, आप फोर कॉस क्यू थीटा का फार्मूला डायरेक्ट ये लगा सकते हैं, यदि ये चार को अकेला कर ली तो ये लगा सकते हैं। हमने यहाँ पर क्या किया, एक बट्टा चार से गुना भाग कर दिया ताकि डायरेक्ट हम ये फार्मूला लगा दें, ये भी लगाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अब देखिए यहाँ पर आपको करना क्या है, ये आपको वन बट्टा चार कॉस थ्री एक्स, ये थ्री कॉस एक्स है ना, है। आप देखिए यहाँ पर ये वन बट्टा चार को हमने बाहर रख दिया, बाहर कर सकते हैं, ओह वन बट्टा चार को, सॉरी ये कॉस का पावर थ्री एक्स है ना, ये कॉस का पावर थ्री एक्स है, हमने इसे ये वाला फार्मूला पे लगा दिया कॉस का पावर थ्री थीटा। ये देखिए यहाँ पर ऐसे कोई मुश्किल नहीं, चार से गुना भाग कर देते ना तो ये भी डायरेक्टली फार्मूला लगा सकते थे यहाँ पर, लेकिन वो गुना भाग वाला चक्कर नहीं है, डायरेक्टली आपको ये फार्मूला का यहाँ पे प्रयोग किया गया, कोई मुश्किल नहीं है। चलिए कॉस क्यू का हमको डायरेक्टली ये फार्मूला लगा दिया, एक बट्टा चार बाहर आ चुका है, एक्स कॉस थ्री एक्स है और ये आपको three cos x into cos x, ये कैसे हो चुका पता है आपको? देखिए यहाँ पर x से इसमें मल्टीप्लाई कर दिया, x से क्या किए, मल्टीप्लाई कर दिए। अब देखिए ये थ्री कांस्टेंट बाहर आ चुका है, x cos x, यहाँ पर आपको इंटीग्रेशन होगा, u into we लगाएंगे, यहाँ पर भी आपको u into we लगाएंगे, दो फैक्टर है मतलब दो दो टर्म है, एक ये वाला और एक ये वाला। हमने इसके साथ x को रहने दिया, cos three x into d x minus one, x का one cos three x into d x, ये प्लस थ्री ये वाला टर्म, एक्स को रहने दिया, कॉस का आपको इंटीग्रेशन करना है। फिर आपको क्या करना है, एक्स का वन और ये कॉस का इंटीग्रेशन में रखना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर वन बट्टा फोर, ये वन बट्टा फोर, ये आपको एक्स को रहने दिया, कॉस का आपको साइन थ्री एक्स बट्टा थ्री, ये आपको कॉस का साइन थ्री एक्स बट्टा थ्री हो चुका है। यहाँ पर भी देखिए ये थ्री, यहाँ पर आपको ये कॉस एक्स है ना, ये कॉस एक्स का साइन एक्स, ये आपको कॉस एक्स है, इसका आपको साइन एक्स हो चुका है। वापस से आप ध्यान देंगे ये भी आपको इंटीग्रेशन में है, ये भी इंटीग्रेशन में है, ये आपको माइनस वन बट्टा थ्री साइन का आपको माइनस कॉस थ्री एक्स बट्टा थ्री, ये आपको माइनस साइन, और आप पहले ये माइनस, ये माइनस तो है ही है, साइन का आपको इंटीग्रेशन क्या होता है, आपको कॉस होता है माइनस के साथ, लेकिन याद रहे ये माइनस माइनस प्लस है, और यहाँ पर थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो थ्री एक्स साइन एक्स, ये थ्री कॉस एक्स, फाइनली यहाँ पर आपको ये भी प्लस है और ये इस तरीके से। अब इसको कुछ नहीं करना, छोटा सा काम कर लेना, ये आपको ये थ्री कॉस एक्स है, कोई मुश्किल नहीं है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कॉस थ्री एक्स बट्टा तीन तिहाई नौ है, कितना आपको ये नौ है, और ये थ्री एक्स साइन एक्स है। और यहाँ पर आपको ये देखिए हमने यहाँ पर क्या किया, आपको ये थ्री कॉमन ले लिया, कॉमन ले लिया तो ये आपको देखिए थ्री वाला कौन टर्म है, ये आपको देख सकते हैं x sine x plus cos x, यहाँ पर वन बट्टा थ्री एक्स, ये वाला आपको जो है वन बट्टा three x sine three x, यहाँ पर फाइनली यहाँ पर वन बट्टा nine cos three x plus c. तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हुआ, ठीक है। इसका एक और प्रश्न है वन का नाइन, ये x sine cube x into d x, यहाँ पर भी हमने साइन थ्री थीटा का फॉर्मूला लगाया। साइन थ्री थीटा का फॉर्मूला होता है three sine theta minus four sine cube theta. आप देख सकते हैं ये फोर साइन क्यूब थीटा को अकेला कर लिए, तो इस तरीके से साइन क्यूब थीटा को अकेला कर लिए, यहाँ पर चिपका दीजिए इसके जगह पर, इसके जगह पर साइन क्यूब के जगह पर three sine x minus sine three x, यहाँ पर एक बट्टा चार को बाहर कर दिया, एक्स से आपको सबको मल्टीप्लाई कर देना। तो इस तरीके से ये अलग फैक्टर, ये अलग फैक्टर, अभी जस्ट हम जो देखें। फाइनली यहाँ पर आपको करना है क्या, इसका आपको इंटीग्रेशन करना है। फाइनली थ्री को बाहर रख दीजिए, एक्स को आपको बाहर करना है, साइन एक्स यहाँ पर आपको इस तरीके से। फाइनली यहाँ पर आपको सिमिलरली काम यहाँ पर भी कर लेना है, ओके। तो नॉर्मल काम है, ये आप कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। ये साइन का कॉस है, यहाँ पर भी साइन का माइनस कॉस, ये साइन का आपको माइनस कॉस और यहाँ पर भी साइन का माइनस कॉस। फाइनली देख सकते हैं, हम आपको दिखा देते हैं यहाँ पर थ्री माइनस से यहाँ पर है, ये कोई मुश्किल नहीं है, ये आपको माइनस माइनस प्लस हो चुका होगा। और क्योंकि आपको देखिए ना ये कॉस है ना, कॉस का इंटीग्रेशन आपको साइन एक्स होता है ना, तो यहाँ पर भी आपको ये है, यहाँ पर भी इंटीग्रेशन में बैठा हुआ है, ये तो पहले से माइनस चिपका हुआ है तो माइनस आपको बाहर आ चुका होगा, जो माइनस आपको मल्टीप्लाई करेगा आराम से बैठ के। तो ये माइनस माइनस प्लस हो चुका है, ये आपको माइनस है तो यहाँ पर ये आपको माइनस रहेगा ही, ओके। फाइनली आप देख सकते हैं ये आपको इस तरीके से यहाँ माइनस से मल्टीप्लाई होगा तो ये आपको प्लस बन चुका होगा, जो प्लस है वो आपको माइनस में आ चुका है, ओके।
तो यहाँ पर आपको फाइनली आपको माइनस थ्री और यहाँ पर देखिए साइन एक्स है, प्लस वाले को बाद में माइनस वाले को लिख दिए, तो ये आपका इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। एक और क्वेश्चन है, देख सकते हैं यहाँ पर टेन, वो आपको x square sine square x into d x है। यहाँ पर साइन स्क्वायर एक्स का one minus cos two x बट्टा टू, ये फार्मूला हमने यहाँ पर लगा दिया। एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे, x square x square cos two x, ये देखिए एक्स स्क्वायर का आपको हो चुका कॉस का पावर थ्री बट्टा थ्री इंटीग्रेशन, यहाँ पर आपको एक्स स्क्वायर को रहने देंगे, कॉस टू एक्स का इंटीग्रेशन में डालेंगे, यहाँ पर टू एक्स को रहने देंगे, ये मतलब एक्स स्क्वायर का टू एक्स डिफ्रेंशिएशन करते हैं ना यहाँ पर, वही formula similarly formula cos two x into d x, ये डी एक्स है। आप देख सकते हैं एक्स को आपको रहने दीजिए, कॉस टू एक्स का साइन टू एक्स बट्टा टू और ये आपको d x, sine two x का इंटीग्रेशन आपको पता होना चाहिए, एक बट्टा टू, यहाँ दो दो कैंसिल हो चुका है, एक्स साइन यो, यहाँ पर आपको वापस से एक काम करना पड़ जाएगा, छोटा सा मुसीबत है, इसको वापस से आपको इंटीग्रेशन आपको तोड़ना पड़ेगा, मतलब you into भी लगाना पड़ेगा। अब you into भी लगाने का चक्कर क्या है, एक्स को रहने दीजिए साइन टू एक्स और यहाँ पर आपको टू को रहने दीजिए, एक्स का वन और साइन टू एक्स को इंटीग्रेशन में डाल दीजिए। इसका वापस से आपको ये माइनस कॉस हो चुका होगा, माइनस कॉस टू एक्स बट्टा टू, ये माइनस कॉस टू एक्स बट्टा टू, ये डी एक्स। फाइनली यहाँ पर माइनस माइनस प्लस हो चुका होगा, वापस से इसका इंटीग्रेशन होगा कॉस टू एक्स का आपको साइन टू एक्स है। फाइनली यहाँ पर आपको इसी प्रकार आपको माइनस से जहाँ पर माइनस से माइनस से मल्टीप्लाई हो जाएगा, कोई मुश्किल नहीं है। फाइनली आपके पास आंसर आ चुका वन बट्टा थ्री एक्स का पावर क्यूब बट्टा तीन, ये x square sine two x बट्टा टू, ये एक्स कॉस टू एक्स बट्टा टू, ये साइन टू एक्स बट्टा फोर प्लस सी। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व हुआ। इसके बाद इलेवन भी है। चलिए एक क्वेश्चन ये भी है, कॉस स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला आप जानते हैं one plus cos two x बट्टा टू, यहाँ पर भी हमने लगा दिया। फाइनली एक्स स्क्वायर, ये cos square two cos square x का फार्मूला जो है हमने यहाँ पर चिपका दिया, एक वन बाई टू को बाहर कर दिया, एक्स एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दिया। ये भी एक अलग टर्म होगा, ये भी एक अलग टर्म होगा। ये एक्स का पावर थ्री ये आसानी से निकल चुका है, लेकिन ये आसानी से नहीं निकलेगा। एक्स स्क्वायर को रहने दीजिएगा, कॉस टू एक्स को रहने दीजिएगा, टू एक्स यहाँ पर कॉस टू एक्स को रहने दीजिएगा। कॉस का इंटीग्रेशन साइन होता है, यहाँ पर भी कॉस का इंटीग्रेशन आपको साइन हो जाएगा, कोई मुश्किल नहीं है। वापस से इसमें एक मरतबा और you into भी लगाना पड़ेगा, यही तो छोटा सा मुसीबत आ जाता है कि you into भी लग जाता है ताकि क्वेश्चन बड़ा हो जाए। अब देखिए टू टू कैंसिल हो चुका है, एक्स को रहने दीजिएगा, साइन टू एक्स को इंटीग्रेशन में आपको ये वन एक्स का वन और ये साइन टू एक्स को इंटीग्रेशन में डाल दीजिए, ये सिमिलरली उतर रहा है, कोई मुश्किल नहीं है। ये आपको एक्स है, ये साइन टू एक्स का आपको कॉस टू एक्स बटा टू और माइनस के साथ साइन का इंटीग्रेशन माइनस, अब देखिए ये minus sine two minus cos two x बटा टू, फाइनली ये माइनस माइनस प्लस है, वापस से ये आपको माइनस है, ये माइनस बनाएगा तो आपको देखिए यहाँ पर तो ये माइनस है, ये माइनस बाहर में बैठ के इंतजार कर रहा है, ठीक है। अब ये माइनस इसको बनाएगा क्या, आपको प्लस बनाएगा, और जो माइनस है वो प्लस है, जो माइनस बन जाएगा, ये वन बट्टा टू है। और यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये आपको कॉस टू एक्स है ना, इसका भी तो इंटीग्रेशन होता है, इसीलिए साइन टू एक्स बट्टा टू। आपको देखिए इस तरीके से आ चुका फाइनली आपके पास ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन। एक इसमें ट्वेल्व भी है, ट्वेल्व भी आप देख ही लेते कैसा है क्वेश्चन है। X sine square x into cos x cos square x into d x है। यहाँ पर हमने कहा किया साइन स्क्वायर एक्स का आपको फार्मूला लगा दिया, ठीक है।
फाइनली यहाँ पर साइन स्क्वायर एक्स का फार्मूला होता है one minus cos two x बट्टा टू, साइन स्क्वायर एक्स का आपको, आपको वो आपके पास जो फार्मूला होता है one minus cos two x बट्टा टू, कोई मुश्किल नहीं है। अब देखिए यहाँ पर ये sine two, sine square two x, इसका क्या चक्कर है, साइन स्क्वायर टू एक्स का क्या चक्कर है, इसका भी फार्मूला होता है one minus cos four x बट्टा फोर एक्स बट्टा टू। यहाँ पर एंगल टू है तो टू, ठीक है, लेकिन आपको यहाँ पर टू है तो यहाँ पर आपको चार हो जाता है, दो दूनी चार, तो यहाँ पर ये आगे ज़रूरत पड़ेगा, तो हम आगे आपको ये इसके बारे में बताएंगे। देखिए फाइनली यहाँ पर आपको साइन स्क्वायर एक्स का फार्मूला लगा दीजिए one minus cos two x बटा टू, ये वन माइनस कॉस टू, ये one plus cos two x बटा टू, इस तरीके से ये आपको कॉस स्क्वायर का formula one plus cos two x बटा टू, और यहाँ पर साइन स्क्वायर का one minus cos two x बटा टू। आप देख सकते हैं यहाँ पर, या देखिए यहाँ पर हम जो लिखे थे ये होना चाहिए, यहाँ पर आपको कॉस स्क्वायर लिखना चाहिए था, तो ये दो फार्मूला ना, एक कॉस स्क्वायर के लिए भी, तो ये फार्मूला को आप चेंजिंग यहाँ पर कर सकते हैं, मुश्किल नहीं है। इसको आप कॉस स्क्वायर करके यहाँ पर आप प्लस कर दीजिएगा, ठीक है, ये बना दीजिएगा इसको कॉस स्क्वायर एक्स का फार्मूला बन जाएगा। क्योंकि कॉस में जो होता है ना, देखिए कॉस में क्या होता है आपको, ये, ये जो होता है ये कॉस में आपको क्या होता है प्लस होता है, ओके। तो आपको फार्मूला वैसे याद होना चाहिए। ये दो दो आपको चार हो चुका होगा मल्टीप्लाई के साथ, एक बट्टा चार बार कर दीजिए इस तरीके से, a square minus b square, a square minus b square का फार्मूला मतलब आपको a plus b a minus b का formula, a square minus b square one minus cos square theta sine square theta होता है, कोई मुश्किल नहीं है। एंगल टू है तो टू एक्स ही काम करेगा। देखिए साइन स्क्वायर टू एक्स का formula one minus cos four x बट्टा टू, ये फार्मूला अब यहाँ पर हम चिपका दिए। अब देखिए ये वन बट्टा टू बाहर है, ये one minus cos four x. अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना, वन बट्टा टू मतलब चार दूनी आठ, एक्स को रहने दिए, एक्स से multiply, x minus x cos four x into d x, x का आपको एक्स स्क्वायर बट्टा टू, कॉस का आपको यहाँ पर आपको छोटा सा मुसीबत है, वापस से आपको you into भी लगाना पड़ेगा। यहाँ पर you into भी का मतलब समझते हैं बिल्कुल, जो फार्मूला आप जानते हैं, एक्स को रहने देंगे, कॉस को आपको रहने देंगे, इंटीग्रेशन करना है, यहाँ पर आपको एक्स को रहने, एक्स का वन और कॉस का आपको इंटीग्रेशन। फाइनली आपके पास इस तरीके से आ चुका है, ये आपको एक्स को रहने दिया, कॉस का आपको होता है साइन फोर एक्स, ये देखिए यहाँ पर ये एंगल फोर है तो फोर बट्टा में डाल दीजिएगा, इसमें तो भूलना ही नहीं है, छोटा सा काम छोड़ दीजिएगा तो आपका आंसर्स भी नहीं मिलेगा और रॉन्ग हो जाएगा। ये आपको कॉस का आपको साइन फोर एक्स बट्टा फोर, यहाँ पर आपको ये देखिए इस तरीके से हम ब्रैकेट इसलिए दे चुके हैं क्योंकि यहाँ पर आपको देखिए माइनस पहले इंतजार कर रहा है कब इसमें मल्टीप्लाई करें, इसीलिए तो माइनस यहाँ पर है, यहाँ पर माइनस दिख नहीं रहा है लेकिन माइनस है। आप देख सकते हैं एक साइन फोर एक्स बट्टा माइनस आपको माइनस, ये देखिए ये साइन का जो डिफ्रेंशिएशन इंटीग्रेशन जो होता है आपको माइनस में होता है, ये माइनस माइनस प्लस बना चुका होगा। अब वापस से ये वाला माइनस यहाँ पर माइनस है, ये माइनस यहाँ पर है, ये माइनस से मल्टीप्लाई करेगा तो ये माइनस हो चुका है, ये भी आपको माइनस हो चुका है। फाइनली आपका क्या हो चुका है, आंसर्स आ चुका है जो सॉल्व हो गया। ओके।